Hey guys, welcome back to the session. आज हम बात करने वाले हैं UPSC CAPF assistant commandant 2024 exam के मार्च मंथ 2024 के अंदर से कौन से ऐसे editorial हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं हमारे Paper 2 के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज ऐसे editorial के बारे में हम जानने वाले हैं जिनके ऊपर ऐसे आर्गूमेंट या फिर report writing आपके एग्जाम के अंदर पूछी जा सकती है। तो बिना लेट किए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो हमारा एक टॉपिक होता है India and its achievement in space sector. आपको पता है कि भारत जो है उसका स्पेस सेक्टर के अंदर क्या-क्या अचीवमेंट रही हैं। अगर मैं बात करूं तो आदित्य एल वन मिशन से लेकर के चंद्रयान 3 तक हमें सारी ही चीज़ें याद आनी चाहिए। और अगर हमें ये चीज़ें याद आ रही हैं तो कहीं ना कहीं हमें भारत और भारत का जो स्पेस का सेक्टर है इसके अंदर जो भी चीज़ें को हमने अचीव किया है उसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। इसके ऊपर आपसे ऐसे एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। तो अगर मैं बात करूं India and its achievements in space sector, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे आप तैयार कर सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं हमारे दूसरे टॉपिक की, तो वो हमारा टॉपिक क्या होता है कि semiconductor is a new kind of warfare, यानी कि जो हमारा सेमीकंडक्टर है ये एक नए तरीके का वॉरफेयर जो है वो क्रिएट कर रहा है। कहीं ना कहीं इसके वजह से दुनिया के बीच में तनातनी देखने को मिल जा रही है। अगर मैं बात करूं तो चाइना और ताइवान का मुद्दा आपसे छुपा नहीं होगा। आपको पता है कि चाइना क्यों चाहता है कि ताइवान चाइना के अंडर रहे और क्यों ऐसी चीज़ें वो बार-बार करता रहता है, क्योंकि जो ताइवान है वहाँ पर सेमीकंडक्टर हब है और इसके वजह से चाइना को पता है कि सेमीकंडक्टर आने वाले दिनों के अंदर काफ़ी अच्छा एक मटेरियल है जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे हम इकोनॉमी को अपने बूस्ट कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं जो सेमीकंडक्टर है ना वो एक नए तरीके का वॉरफेयर है। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर मैं बात करूं तो आपको पता होगा कि मार्च महीने के अंदर हम क्या मनाते हैं, वुमेन्स डे मनाते हैं। और वुमेन्स डे की वजह से ये जो महीना होता है इसके अंदर वुमेन से रिलेटेड editorial काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। वैसे तो वुमेन से रिलेटेड editorial या फिर क्वेश्चंस आपके एग्जाम के अंदर देखने को मिलते ही हैं, लेकिन मैं अगर बात करूँ मार्च महीने के अंदर कुछ पढ़े या ना पढ़े, आपको वुमेन्स के अगेंस्ट जो रिपोर्ट आती है, जो डाटा आते हैं, उन्हें ज़रूर से रीड करना चाहिए, क्योंकि वो जो डाटा और रिपोर्ट होते हैं ना उनका डायरेक्ट रेलिवेंस होता है एग्जाम के अंदर, उनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अगर हम उसे उसके अंदर लिख के आते हैं तो कहीं ना कहीं हमें सबसे अलग वो दिखाता है। अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि वॉयलेंस अगेंस्ट वुमेन, यानी कि जो वुमेन के अगेंस्ट वॉयलेंस होती है, कैसे भी वॉयलेंस हो सकते हैं, चाहे वो डोमेस्टिक हो चाहे वो वर्क, वर्क फील्ड में हो, तो वर्क प्लेस पे होने वाली हो या डोमेस्टिक हो, तो वुमेन के अगेंस्ट बहुत सारे वॉयलेंसेस होते हैं, तो उसको लेकर के आपसे ऐसे राइटिंग पूछी जा सकती है। तो इसके ऊपर भी आप ऐसे राइटिंग प्रिपेयर कर सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं तो भारत के अंदर जो न्यूट्रिशनल क्राइसिस है, यानी कि खाद्यान्न की जो कमी है, खाद्यान्न की जो कमी है, इसको नज़र में रखते हुए कहीं ना कहीं इसके ऊपर आपसे report writing या फिर ऐसे राइटिंग पूछी जा सकती है। तो न्यूट्रिशनल क्राइसिस इन इंडिया के ऊपर आपसे हो सकता है कि report writing पूछ ली जाए या फिर हो सकता है कि इसके ऊपर आपसे ऐसे राइटिंग पूछ ले जाए। अगर मैं आपको बताऊं तो लास्ट टाइम जो एक रिपोर्ट आई थी वो ग्राउंड वाटर के ऊपर आई थी, और उसी तरीके से ये भी जो हमारा टॉपिक है ना, कहीं ना कहीं आप देखिएगा कि जुड़ा हुआ है हमारे एग्रीकल्चर से, तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर भी आपसे report राइटिंग पूछी जा सकती है। वहीं अगर मैं बात करूं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की, तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या होता है कि regulation of social media for children, यानी कि जो बच्चे हैं जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे हैं उनके लिए सरकार कैसे रेगुलेशन ला सकती है, कैसे उसका सही उपयोग बताया जा सकता है, और जो बच्चे सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो, यूट्यूब हो, ट्विटर हो, चाहे कोई सी भी सोशल मीडिया हो, उसका इस्तेमाल किस तरीके से बच्चों के फ़ायदे के लिए किया जा सकता है और कैसे उस पर रेगुलेशन लगा के बच्चों को कम से कम सोशल मीडिया यूज़ करने दिया जाए। तो ये हमारा एक टॉपिक होता है जहां से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बनती है। वहीं अगर मैं बात करूं तो वुमेन एम्पावरमेंट, देखो वुमेन एम्पावरमेंट, अब एम्पावरमेंट का मतलब क्या होता है, कई लोग बोलेंगे एम्पावरमेंट का मतलब होता है किसी को शक्ति दे देना, किसी को शक्तिशाली बना देना। मेरा मतलब होता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखो वुमेन जो है ना वो ऑलरेडी शक्तिशाली है भाई, कई सारी वुमेन ऐसे है ना जो आपको भी उठा के पटकते, मतलब ये हुआ कि ऐसा नहीं है कि फिजिकली उन्हें आप ताकत दे रहे हो, ऐसा करने से वुमेन एम्पावरमेंट नहीं होता। वुमेन एम्पावरमेंट का मतलब होता है कि वुमेन के हाथ में डिसीजन मेकिंग पावर दी जाए, ठीक है, उसको हम बोलते हैं वुमेन एम्पावरमेंट। वुमेन क्या हो, कहीं ना कहीं जो डिसीजन लिया जाता है घरों में या फिर ऑफिस में, उसके अंदर उसकी इन्वॉल्वमेंट हो, इसको बोला जाता है वुमेन एम्पावरमेंट। तो वुमेन एम्पावरमेंट जो है ये एक टॉपिक होता है जिसे आप प्रिपेयर कर सकते हैं, इसके ऊपर आपके एग्जाम के अंदर ऐसे राइटिंग पूछी जा सकती है। वहीं अगर मैं बात करूं तो is one nation one election constitutional, यानी कि क्या जो हमारा वन नेशन वन इलेक्शन है क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनल है, क्या वो संवैधानिक है, क्या इसे लाना चाहिए या नहीं लाना चाहिए। आपको मैं बता दूं ये जो हमारा टॉपिक है इसके ऊपर आपसे आर्गुमेंट राइटिंग पूछी जा सकती है, तो इसके ऊपर आप आर्गुमेंट राइटिंग तैयार कर सकते हैं। और इसके ऊपर आर्गुमेंट राइटिंग मैं तैयार करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, इसके पीछे का एक रीज़न है। वो रीज़न ये है कि जब भी हमारे इलेक्शन आते हैं तब इस चीज़ की डिमांड बढ़ जाती है। लोग कहते हैं कि भैया जो सरकार पैसे फूंक रही है उस पैसे को बचाओ, जो इतने सारे इलेक्शन हर साल कराए जा रहे हैं उन इलेक्शन को कम करो और एक ही बार में सारा इलेक्शन करा लो। तो क्या ये जो चीज़ है वो संवैधानिक है, क्या ऐसा कराया जा सकता है, क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान है, वो चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। इसके अलावा अगर मैं बात करूं गिग इकोनॉमी की, देखो गिग इकोनॉमी क्या होती है, जो हमारे ऐसे सेक्टर होते हैं जहां पर लोग काम करते हैं और उनके, जैसे मैं बात करूं जैसे जोमेटो हो गया, जो डिलीवरी बॉयज़ हो गए, उनकी जो इकोनॉमी होती है ना, या फिर जो उनका वर्कफोर्स होता है जो वो काम करते हैं, उसको गिग इकोनॉमी के अंदर हम कंसीडर करते हैं। तो इस इकोनॉमी को लेकर के क्या हमारे पास सुविधाएं हैं, कैसे इन्हें और भी अच्छा किया जा सकता है, इनको और अच्छे तरीके से कैसे हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, लोगों का भला इससे कैसे हो, इसके ऊपर ना एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो गिग इकोनॉमी के ऊपर भी चीज़ें तैयार रखें, ये भी एडिटोरियल जरूर से पढ़ लें क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। वहीं अगर मैं बात करूँ तो हमारे दो टॉपिक और होते हैं, ये जो हमारे दो टॉपिक है ना, इनके ऊपर हो सकता है कि आपसे ऐसे राइटिंग ऐसे राइटिंग अगर नहीं पूछी जाती तो मेरे को लगता है कि इनके ऊपर हो सकता है कि आपसे report राइटिंग पूछ ली जाए, जिसमें सबसे पहला हमारा टॉपिक होता है गगनयान मिशन। देखो गगनयान मिशन क्या है, बड़ा ही चर्चा रही इस चीज़ की। आपको भी पता है कि हमारे इंडियन एयरफोर्स के जो चार पायलट हैं उनको बेसिकली इस मिशन के अंदर लिया गया है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें हमारे डिफेंस से रिलेटेड भी हैं और कहीं ना कहीं ये वर्ल्ड वाइड भी देखा जाए ना तो इस मिशन के चर्चे बहुत ज़्यादा हैं। तो गगनयान मिशन को हम प्रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ से हो सकता है कि आपसे report राइटिंग या फिर ऐसे राइटिंग पूछ ली जाए। वहीं अगर मैं बात करूँ फॉरेस्ट फायर, आपको पता होगा कि जो भी ऐसे टॉपिक होते हैं जो कि करंट अफेयर से रिलेटेड होते हैं या फिर जो थोड़ा इन्वायरमेंट से रिलेटेड होते हैं, उनके ऊपर या तो ऐसे राइटिंग पूछी जाती है या फिर report राइटिंग पूछी जाती है। अगर आपको याद है तो एक क्वेश्चन पूछा गया था इंडेंजर्ड स्पीसीज को लेकर के और उसके ऊपर ऐसे राइटिंग लिखनी थी। तो कहीं ना कहीं जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड चीज़ें होती है ना, उनके ऊपर आपसे पूछ लिया जाएगा आर्गूमेंट और सॉरी उसके ऊपर आपसे पूछ लिया जाएगा ऐसे राइटिंग या फिर report राइटिंग। तो यहाँ पर जो फॉरेस्ट फायर है ना, मे बी इसके ऊपर आपसे हो सकता है कि पूछ लिया जाए कि भैया इसके ऊपर जरा रिपोर्ट लिख के आप बताइए। तो फॉरेस्ट फायर को आप जरूर से पढ़ लेंगे और आप देखेंगे कि कहाँ अभी हाल ही में फॉरेस्ट में फायर लगी थी, क्या क्या नुकसान हुआ। ये डाटा अगर आपके दिमाग में होता है तो आप एक अच्छा रिपोर्ट लिख सकते हैं। I hope कि जो सारे टॉपिक है ना आपको समझ में आए होंगे कि हमें कौन कौन से टॉपिक प्रिपेयर करने हैं। जैसे कि वायलेंस अगेंस्ट वुमेन हो गया, इंडिया और उसके अचीवमेंट स्पेस सेक्टर के अंदर क्या है ये हमें पढ़ना होगा, न्यूट्रिशनल क्राइसिस पढ़ना होगा, इसके अलावा women empowerment, gig economy, regulation of social media for children या फिर is one nation one election is constitutional, इसको हमें जरूर से पढ़ना होगा। तो कहीं ना कहीं ये हमारे भी टॉपिक होते हैं जिन्हें हमें प्रिपेयर कर लेना चाहिए। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इसके जो बताए हुए टॉपिक हैं वो आपको अच्छे लगे होंगे। कोई भी टॉपिक जो आपको लगता है कि मैंने छोड़ दिए हैं, क्योंकि देखो हर दिन चार से पांच editorial आते हैं अलग-अलग न्यूज़पेपर के अंदर और सारे editorial हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई editorial इंपॉर्टेंट है जो कि हमें पढ़ना चाहिए तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।